Hello friend, technicalperk YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप एक ब्लॉगर हो और यूट्यूब पर ब्लॉगिंग का काम करते हो तो आपको एक अच्छे से थंबनेल की ज़रूरत अवश्य पड़ती होगी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि तीन चार फोटोज़ को जोड़कर एक अच्छा सा व्लॉगिंग थंबनेल कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हो मैं इन तीन फोटोज़ को जोड़कर एक व्लॉगिंग थंबनेल बनाने वाला हूँ। आप तीन, चार, पाँच या दो कितने भी फ़ोटोज़ को जोड़कर व्लॉगिंग थंबनेल बना सकते हो इस प्रकार। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको अपनी वीडियो में से तीन चार स्क्रीनशॉट ले लेने हैं, या जितने भी आप इमेजेस लेना चाहते हो उतने स्क्रीनशॉट ले लेने हैं, या फिर आप जब व्लॉगिंग करते हो तब भी आप फ़ोटो को खींच सकते हो। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको अपने लैपटॉप या पीसी का फ़ोटोशॉप ओपन कर लेना है। तो कुछ इस तरीके से खुल कर आएगा। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर फाइल लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर न्यू लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस तरीके से खुल कर आएगा। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ पिक्सल, आपके यहाँ पर कुछ और भी लिखा हुआ हो सकता है, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर पिक्सल ले लेना है। यहाँ पर भी आपको पिक्सल ले लेना है और विथ में आपको लिखना है बारह सौ अस्सी और हाइट में लिखना है सात सौ बीस और यहाँ पर रेजोल्यूशन आपको तीन सौ लिखना है। उसके बाद आपको ओके कर देना है। तो जैसे आप ओके करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने खुलकर आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर फ़ोटो डालने हैं, तो मैं इस फोल्डर में से ये फ़ोटो ड्रैग करके वहाँ पर डाल देता हूँ। तो मैं ये वाला फ़ोटो ले जाता हूँ पहले और कुछ इस तरीके से डाल देना है। तो ये डल चुका है। तो मैं इसे अपने अनुसार एडजस्ट कर लेता हूँ। तो मैंने इसको एडजस्ट कर लिया है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर ये टिक का निशान सा बना हुआ है, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको दूसरा फ़ोटो भी इसमें डालना है ड्रैग करके। तो मैं दूसरा फ़ोटो भी डाल लेता हूँ। तो मैं ये वाला फ़ोटो डाल लेता हूँ। तो मैंने ये दूसरा फ़ोटो भी इसमें डाल लिया है। मैं अपने अनुसार इसे एडजस्ट करता हूँ। तो मैं इसे थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। तो इसे छोटा करने के लिए आप देख सकते हो यहाँ पर बिंदी सी बनी हुई है इसके कोने पर निचली तरफ। आपको शिफ्ट दबाना है और ये अंदर कर देना है, इस तरीके से खींच देना है। तो ये फ़ोटो छोटा हो जाएगा। अगर इसे ऐसे करके खींचोगे तो ये बड़ा हो जाएगा। तो मैं इसे अपने अनुसार एडजस्ट कर लेता हूँ। उसके बाद देख लो मैंने एडजस्ट कर लिया है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर एक टिक का निशान बना हुआ है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हो ये पैनल दिया गया है। अगर आप इस पैनल पर यहाँ पर क्लिक करोगे तो ये लंबा हो जाएगा, अगर इस पर फिर से यहाँ पर क्लिक करोगे तो ये छोटा हो जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर रेजर टूल है, इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने ऊपर की साइड ये ऐसे आ जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको साइज में यहाँ से कम बढ़ती कर लेना है। तो मैं यहाँ पर एक सौ पचानवे कर लेता हूँ, आपको एक सौ पचानवे कर लेना है। तो मैंने एक सौ पचानवे कर लिया है और हार्डनेस को आपको जीरो परसेंट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ये सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो जैसे इस पर आप क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर स्पेसिंग में आपको यहाँ पर 25% रखना है। आप यहाँ से इसे कम बढ़ती कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर 25% रख लेता हूँ। तो मैंने 25% रख लिया है और मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। उसके बाद आप देख सकते हो ये जो इमेजेस है हमने दूसरा वाला डाला था, इस पर हमें एक बार क्लिक करना है। इस वाले इमेजेस को हमें इरेज करना है। तो मैं इस पर ही क्लिक करता हूँ तो कुछ इस तरीके से आ जाएगा। उसके बाद मैं ओके पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर इरेजर आ चुका है। आप इसका साइज़ यहाँ से घटा बढ़ा कर सकते हो। तो जैसे कि मैंने पहले ही बचा चुका हूँ। उसके बाद मैं इसे इरेज करना स्टार्ट करता हूँ। तो मैं इसे अपने अनुसार इरेज कर लेता हूँ, आप भी अपने अनुसार इसे इरेज कर लेना। तो मैंने ये फ़ोटो इस तरीके से इरेज कर लिया है। उसके बाद मैं एक तीसरा फ़ोटो भी इसमें डालता हूँ। तो मैं ड्रैग करके इसे लाता हूँ। तो मैं इस वाले फ़ोटो को ले लेता हूँ। तो मैंने तीसरा फ़ोटो भी डाल लिया है और अपने अनुसार इसे छोटा बड़ा करके एडजस्ट कर लेता हूँ। तो मैं शिफ्ट दबाता हूँ, इसे छोटा कर लेता हूँ। तो मैं थोड़ा और छोटा करता हूँ। तो मैंने इसको और छोटा कर लिया है। उसके बाद आप देख सकते हो ये टिक का निशान है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो कुछ इस तरीके से आ जाएगा। और इरेज पे क्लिक करके जिस वाले फ़ोटो को हमें इरेज करना है, जैसे कि हमें इस वाले को इरेज करना है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ओके कर देता हूँ। तो ये इरेजर ओपन हो जाएगा। तो उसके बाद मैं अपने अनुसार इसे इरेज करता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने इसको इरेज कर लिया है और अच्छे तरीके से इसे फिट कर लिया है। उसके बाद अगर आप इसमें कोई टेस्ट लगाना चाहते हो तो यहाँ से आप इसमें टेस्ट भी लगा सकते हो। तो जैसे कि मैं इसमें एक टेस्ट लगा देता हूँ vlog thumbnail का। तो मैं इसका कलर चेंज कर लेता हूँ।
तो मैं इसे और छोटा कर लेता हूँ। उसके बाद आप देख सकते हो ये थंबनेल बन चुका है। और इसके बाद मैं यहाँ पर टिक पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद ये फ़ोटो आपको सेव करना है। तो उसके सेव करने के लिए यहाँ पर फाइल पर क्लिक करना है और सेव एज पर क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके से आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर नाम दे देना है। तो मैं यहाँ पर नाम दे देता हूँ। तो मैंने इसका नाम दे दिया है और यहाँ से इसको फ़ोटोशॉप पे आपको क्लिक करना है, फ़ोटोशॉप पीएचडी पे, और यहाँ से जेपीजी में से सेव कर लेता हूँ और यहाँ पर डेस्कटॉप पे सेव करता हूँ और सेव पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद ओके कर देना है। तो ये फ़ोटो आपका डेस्कटॉप पर सेव हो चुका है। तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से व्लॉगिंग थंबनेल बना सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। THANKS FOR WATCHING.